क्या हाल है भाई लोग? तो भाई आज यार मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि PS4 xplorer आपको कैसे इंस्टॉल करना है। सो, बहुत से यार मेरे भाई थे, मेरे दोस्त थे, उन्होंने मेरे को बताया था कि यार PS4 जब भी हम इंस्टॉल करते हैं एरर आ जाता है या कुछ ना कुछ दिक्कत आती है, 9.00 में अपडेट मतलब ये इंस्टॉल नहीं हो पाता है। और स्पेशली मैं आपको बताऊँ तो मेरे को भी एरर आया था और मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी कि मेरा इंस्टॉल नहीं हो रहा था xplorer वगैरह। मैंने बहुत से वर्जन ट्राई करे, नहीं हो पा रहा था, लेकिन फाइनली मैंने राइट PKG file ढूंढ ली जिससे मैं अपना 9.00 पे अपडेट कर पाऊँगा, सॉरी 9.00 वाले फर्मवेयर पे अपना PS4 xplorer install कर पाऊँगा। और अब मेरा ये वाला परफेक्टली वर्किंग कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। एक तो मैं आज आपको अपना ये इंस्टॉल करना बताऊंगा, दूसरा मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे अगर आपको इंस्टॉल करना है और इसके कुछ फीचर्स मैं बताऊंगा और कि कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जितने भी jailbreak यूज़र्स हैं उनको भाई ये PS4 xplorer तो बहुत ज़रूर चाहिए, बहुत ज़्यादा काम आने वाला है आपके। और मतलब अभी आपने सोचा भी नहीं होगा कि क्या क्या चीज़ें कर सकता है, तो इसको प्लीज़ आप इंस्टॉल कर लें और इसको ज़रूर आपको डालना है। तो मैं आपको आज समझाने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको इंस्टॉल ये करना है। सबसे पहले तो हम इसको यार डिलीट ही कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं एक आपको प्रो टिप दूंगा कि जैसे मान लो अगर आप अगर 7.55 पे थे, आपने अपना सिस्टम वगैरह अपडेट करा है और आपने क्या बोलते हैं अब आप PS4 xplorer डाल रहे हो तो फिर भी नहीं डल रहा है। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ करनी है कि आपका अपना एप्लीकेशन सेव डेटा में जा करके, सेव सिस्टम डेटा स्टोरेज में जा करके, ये देख सकते हो यहाँ डिलीट ऑप्शन में जा करके ये जो आपका PS4 xplorer का जो डेटा होगा ना, ये आपको ज़रूर याद से उड़ाना है, क्योंकि अगर आप पिछले वर्जन वाला अगर कोई इस्तेमाल कर रहे होंगे ना और आप नया वाला अपडेट करोगे, नया वाला इंस्टॉल करोगे तो आपको दिक्कत आ सकती है। सो ये वाला आपको डेटा ज़रूर उड़ा देना है अपना, बाद में ही इंस्टॉल अपना 9.0 करना है। और बहुत से लोगों को प्रॉब्लम भी आई थी, मैंने सुना, और मेरे को भी आई थी। क्या होता था, सिस्टम आपका वो हो जाता था, मतलब शट डाउन हो जाता था जैसे ही आप PS4 xplorer करते थे। तो आप ये इस तरीके से करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, परफेक्टली काम करेगा। और मैं आपको एकदम रियल टाइम दिखा रहा हूँ कैसे करना है। सिंपली आपको वो डेटा डिलीट कर देना है। सिंपली अपना, मैं आपको अपने जो ये वाला मेरा बढ़िया PKG है इसका मैं आपको लिंक दे दूंगा अपना CYBORG ZONE के नाम से। सो ये वाला PKG ही आप 9.0 पे इंस्टॉल करना और कोई मत करना, क्योंकि और कोई भी मैं देख चुका हूँ दिक्कत आ रही थी। ये वाला PKG बहुत सही फाइल्स है, इस वाले में मतलब मेरे को कोई एरर नहीं है, परफेक्टली मेरे लिए वर्क कर रहा है ये। तो सिंपली हमें मैं आपको अपने PKG installer पे जाना है और अपना जो PS4 xplorer है ये देख सकते हो हमारा ये PS4 xplorer 9.0 का, ये आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मेरे लिंक से ही आपको इंस्टॉल करना है और किसी लिंक से इंस्टॉल नहीं करना है। तो अगर आप मेरे लिंक से करोगे तो आपको कोई दिक्कत ऐसे नहीं आएगी और आपका बढ़िया चलेगा। और पर्सनली बताऊं तो यार मैंने भी मतलब बहुत 2-3 PKG इस्तेमाल किए थे, लेकिन बहुत उनमें दिक्कत आई थी, 9.0 में ढंग से नहीं चल पा रहा था वो। लेकिन ये वाला जो मैंने वर्जन करा है ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है। सो देख सकते हो हमारा ये इंस्टॉल हो गया। सिंपली हमें खोल लेना है इसको।
और यार बहुत कमाल की ऐप है यार, तो इसको मतलब बिल्कुल भी स्किप ना करें, चाहे आपको यूज़ नहीं भी करना तो भी एक बार डाल के आप छोड़ दो, कभी ना कभी आपके ज़रूर काम आएगा। तो देख सकते हो कि हमारा ये आपका खुल चुका है, आपको ये टेम्परेचर वगैरह भी बताएगा। वैसे तो ये देख सकते हो हमारा भी 54 डिग्रीज़ पे चल रहा है हमारा PS4। और मतलब इसमें आप चाहो तो अपना ये ऑप्शंस बटन दबा करके अपना ftp वगैरह भी सीधा इससे अनेबल कर सकते हो। और बहुत मतलब चीज़ें, अपना पेन ड्राइव वगैरह आप इस्तेमाल कर सकते हो। पेन ड्राइव वगैरह आपको जैसे देखनी हो अपने हार्ड डिस्क में क्या क्या है, तो अभी एम एम एन टी पे जाओगे, अपना ये यू एस बी के जो भी आप अपने डिवाइस में देख सकते हो कि मैंने अभी हार्ड डिस्क जो लगा रखी है अपनी, तो ये वाली मेरी हार्ड डिस्क खुल गई है। यहाँ से अपना डेटा वगैरह मैं कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ और काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। अब जैसे मान लो मेरे को कुछ अपना किसी दूसरे पेन ड्राइव में कॉपी करना है या कुछ करना है, तो मैं यहाँ से सीधा कॉपी करके अपना यहाँ ट्रायंगल दबाऊँगा, तो यहाँ से मैं कॉपी करके अपना पेस्ट भी कर सकता हूँ। और पीएस में अगर मेरे को पेस्ट करना है वो भी कर सकता हूँ। और बहुत काम की चीज़ है यार मतलब ये। और दूसरा एक मैं आपको और एक अच्छी चीज़ बताता हूँ कि आपको याद होगा जैसे आप PS4 अपना जो इंस्टॉल करते हो, आप मान लो गेम्स वगैरह होते हैं अपने, सो बहुत से लोगों को यार ये होता है कि हमने गेम इंस्टॉल कर दी फेक पैकेज वगैरह, तो इसमें एक ये बेनिफिट भी है कि आप अगर चाहो तो अपनी फेक पैकेज सीधा अपने PS4 से अपने हार्ड डिस्क में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो बिना पीसी के। तो सिंपली आप क्या करोगे, यहाँ पे रूट में जाओगे आप अपने, और यहाँ पे होगा एक जगह यूज़र करके, इसमें आप जाओगे। सो ये देख सकते हो ऐप में जाओगे तो अपना जितने भी आपके आपने पी अपने अपने गेम्स इंस्टॉल कर रखी हैं वो आ जाएंगे, देख सकते हो ये। और ये सीधा हम चाहें तो ये कॉपी कर सकते हैं अपनी हार्ड ड्राइव में, और इसको रीनेम करके जब आप इंस्टॉल करोगे तो एकदम फेक पैकेज की तरह से आपका इंस्टॉल हो जाएगा। कोई आपको क्रिएट कुछ नहीं करना पड़ेगा, एकदम समझ लो बनी बनाई PKG है ये, इसको आपको कुछ नहीं करना। और डबल डबल बैकअप रखने की भी आपको कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर चाहो तो अपने प्ले स्टेशन में एक बार इंस्टॉल कर दो और अपना चाहो तो बस इससे कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कर सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बार बार आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि बार बार आपको अपनी पी PS4 की PKG वगैरह डंप करनी पड़ेगी या कुछ है। एक बार इसमें आप जब इंस्टॉल कर दोगे तो सीधा यहाँ से कॉपी भी कर सकते हो, और अपने किसी फ्रेंड के अगर उसमें आपको इंस्टॉल करना है या फिर आपको ही इंस्टॉल करना है तो सीधा यहाँ से आप कॉपी कर सकते हो और आपको PKG वगैरह नहीं दोबारा बनानी पड़ेगी। तो ये तो हो गया इसका आपका गेम। यहाँ पे जैसे तो ये सारी जो जो मैंने गेम इंस्टॉल करी है मैं अपनी फेक पैकेज फाइल्स यहाँ से ले सकता हूँ, और ये वही गेम्स हैं जो आपने इसमें इंस्टॉल कर रखी जो आप खेलते हो। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, और स्पेशली जब मैंने ये फीचर देखा था तो यार इस फीचर का मैं फ़ैन हो गया कि ये फीचर मुझे बेस्ट लगा इसमें। तो ये तो हो गए आपके ऐप के। दूसरा है आपके, अगर आपको वही आपको अपना अगर जो गेम का आपको अपडेट चाहिए तो फिर ये आप अपना यूज़र में जाओगे तो ये पैच करके जो फोल्डर है ना इसके अंदर आपकी अपडेट इंस्टॉल होती है जो जो आपने डाउनलोड की थी। तो ये जैसे देख सकते हो जैसे टेन टू वन वन है आखिरी में, तो ये मेरी होराइजन ज़ीरो का है। तो अगर मैं मैं देख सकते हो ये अपडेट फाइल है तो मैं इसको अपनी अपडेट फाइल को कॉपी कर सकता हूँ और मतलब मेरी अपडेट फाइल भी हो जाएगी। तो बस सिंपली मैं इनको रीनेम करूँगा और अपना जब मेरे को किसी में अगर मान लो इसके अंदर से ही मुझे डालनी पड़ जाए तो बस सिंपली मुझे अपनी वो ऐप डाउन इंस्टॉल करना है, पैच इंस्टॉल करना है और मेरा काम बन जाएगा। और नाम की कोई ऐसे दिक्कत नहीं है, आप इनका नाम भी चेंज कर सकते हो। ये डायरेक्टरी में है तो इसलिए इनका नाम पैच और ऐप करके है, और आप अपना नाम इसको जो चाहे वो आप रख सकते हो। तो ये चीज़ मुझे बहुत बढ़िया लगी। तो यहाँ से अगर चाहो तो यहाँ से कॉपी करके और अपने पीएस में पेस्ट कर सकते हो। आपको अपने हार्ड ड्राइव में बैकअप रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा अपनी मान लो अपने हार्ड ड्राइव लगा के आप सीधा इसमें कॉपी भी कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे बहुत सही लगी। दूसरा है, आप इसमें आप ये सेव डेटा का देख सकते हो अपना सीधा आप मान लो, एक सेकेंड, यहाँ अभी मेरा यार सेव डेटा तो होना चाहिए, सिस्टम में होगा आई थिंक। तो एक सेकेंड, शेयर, तो वैसे आप चाहो तो इसमें सेव डेटा वगैरह भी कर सकते हो अपना कॉपी वगैरह, तो आप यह देख सकते हो। और दूसरा ये एक चीज़ है कि इसमें आपका जो ये ऐड कंटेंट वाला है, इसके अंदर आई थिंक आपके डीएलसी वगैरह होते हैं जो जो आप इंस्टॉल करते हो। तो ये डीएलसी वगैरह भी यहाँ से आप अपने कॉपी कर सकते हो। जो फेक पी PKG के आपने जो डीएलसी इंस्टॉल करे होंगे ना, तो वो भी आपके डीएलसी एकदम बढ़िया काम करेंगे। जैसे देख सकते हो कि ये एक डीएलसी है, इसका कुछ the last of us to करके है, नहीं वैसे डीएलसी शायद नहीं है ये, ये तो शायद मेरे ख्याल थीम वगैरह है। तो ये मेरे ख्याल ऐड कंटेंट में डीएलसी वगैरह भी शायद होते हैं, बाकी मैं इतना श्योर नहीं हूँ, ये शायद थीम के आ रहे हैं अभी। सो ये देख सकते हो और बहुत सही है। और अगर मान लो एक चीज़ मुझे और अमेजिंग लगी, मतलब यार बहुत ही ज़्यादा मेरे को, मतलब मेरा बहुत ज़्यादा टाइम वाइज बच गया। जैसे पहले मैं अपना गेम प्ले वगैरह रिकॉर्ड करता था तो उसमें दिक्कत आती थी कि मेरे को बार बार पेन ड्राइव लगा के कॉपी करना पड़ता था, बहुत दिक्कत आती थी। तो सिंपली अगर मेरे को कॉपी करना होता तो सिंपली मैं अपना ये यूज़र में जाऊँगा और सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे जो थंबनेल वगैरह, सॉरी ये जो मैंने अपनी जो स्क्रीनशॉट वगैरह खींचे थे वो मेरे ऐसे आ जाएंगे। और अगर मेरे को मान लो जो मैंने वीडियो अपने रिकॉर्ड करी थी प्ले स्टेशन के अंदर शेयर बटन के थ्रू, तो यहाँ से मेरे को वो वीडियो फाइल्स मिल जाएंगी। सो ये बहुत अच्छी चीज़ है, एम पी फोर फाइल्स में मिल जाएंगी, देख सकते हो जैसे कि मैंने रिकॉर्ड कर रखा था अपने प्ले स्टेशन में। तो मुझे अब अपना पेन ड्राइव लगा के कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा मैं अपने हार्ड ड्राइव में इकट्ठे मैं कॉपी पे लगा सकता हूँ। और ये चीज़ मुझे बहुत स्पेशली बहुत हेल्पफुल लगी। सो अगर आप भी यूट्यूबर वगैरह कुछ आप गेम प्ले वगैरह का चैनल डालते हो तो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा काम आएगी ये। और ये अलग-अलग फोल्डर्स में होती है, वैसे आप देख सकते हो कि ये एक आपकी टाइटल आईडी होगी, टाइटल आईडी के बाद ये देख सकते हो कि आपने जब जब करी होगी तो ये अलग-अलग वीडियो फाइल्स इसके अंदर आ जाएंगी जब जब आपने करी होगी। सो वही चीज़ है भाई। सो यही थी एक छोटी सी यार एक वीडियो पाँच दस मिनट की, जिसमें मैंने आपको पूरा बताया। और भी यार बहुत कुछ है मतलब इसके अंदर, मतलब धीरे धीरे अब आपको और भी चीज़ें बताएंगे जो जो हमें समझ में आएंगी इसके अंदर, और बहुत कुछ काम आप इसके अंदर कर सकते हो, पीसी के बिना आप कर सकते हो। सो बहुत हेल्पफुल चीज़ है। और एक मेरे को मेरे एक सब्सक्राइबर ने बताया कि इसके थ्रू आप लाइक प्ले स्टेशन के आप PKG भी इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे मान लो अगर आपको मतलब ftp के थ्रू आपका भेजना चाहो तो इसके अंदर सीधा आप PKG भी इंस्टॉल कर सकते हो, तो उस पर भी मैं ट्यूटोरियल जल्दी बनाऊंगा। तो ये मैंने सिंपली आपको बताया कि आपको कैसे अपना ये P S four Explorer install करना है और क्या-क्या इसके फीचर्स हैं। और अगर कोई आपके मन में क्वेश्चन हो यार, कुछ भी हो, तो यार बिंदास कमेंट करो, आपके भाई का चैनल है, मैं आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और आपको अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं उसकी ज़रूर से ज़रूर हेल्प करूंगा।
और भाई अगर वीडियो पसंद आ रही है तो भाई लाइक करो और सब्सक्राइब भी ज़रूर करो यार, आप भाई को आपकी हेल्प की ज़रूरत है। और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और थैंक यू.